तो हम आगए पार्ट 3 पे यह फर्स्ट क्वेस्टन है अब तक की जितने भी हमने पार्ट किये जहां पर अगर आप क्वेस्टन करेंगे तो क्वेस्टन कहता है है find from first principles जैनि by definition जैनि उनी चार स्टेप्स को फॉलो करते हुए आपने derivative ढोना है किसका following expression का with respect to their respective independent variable अगर मैं बात करूं 3t 3t plus 2 whole की पावर माइनस 2 इसमें क्या change कर सकते हैं independent variable का मतलब है जो हम vary कर सकें यानि change कर सकें तो वो क्या चीज है वो टी है obviously तो अब हम जब इसको इसको हम इसका derivative लेंगे तो हम with respect to x नहीं लेंगे बलके with respect to t लेंगे क्योंकि इसमें जो चीज चीज हो रही है वो टी है यानि वेरियेबल इसमें टी है बाकी कुछ क्या करते थे y को equal ले लेते function के अब यासी करेंगे left side पे हम delta y add करते थे right side पे हम delta x add करते थे अब delta x नहीं करेंगे अब delta t add करेंगे क्योंकि इस case में variable जो है वो टी है तो जहां जहां टी है वहां वहां टी plus delta t लिख देंगे और वही सिंपल आप देखें हमने वहीं किया तो क्या बनेगा next step में हमें delta y चाहिए left side पे तो minus y अपने पास से left पे लिखेंगे इसी तरह right पे minus y और minus y की value left पे राइट पे क्या लिखेंगे जो y की value है और वह है 3t plus 2 raised to power minus 2 लिख दिया अब आप देख सकते हैं कि हमने क्या चीज़ common लेनी है पहली bracket में से 3t plus 2 common लेना है जब वह हम निकाल लेंगे common लेंगे तो वह minus 2 power भी उसके उपर आ जाएगी और अगेन इसका प्रूफ हम पिछले question में कर चुके हैं और अंदर क्या बचेगा 1 plus 3 delta t over 3t plus 2 अब obviously जब आपने 3 t plus delta t रखा और उसे हमने खोला तो वह 3t plus 3 delta t बना तो इस तरीके से हमारे पास आ गया और minus के बाद वही 3t plus 2 whole के बावर minus 2 है अब again दोनों टर्म में हमारे पास 3t plus 2 की power minus 2 है तो common ले लेंगे बाहिर और curly brackets में लिख देंगे अंदर जो बचा अंदर क्या बचा अंदर बची एक bracket जिसमें है 1 plus 3 delta t over 3d plus 2 की power minus 2 minus and then 1 अब आप guess कर चुके होंगे हमने क्या करना है binomial theorem की help से इस bracket को curly brackets के अंदर parenthesis है यानि bracket है इसको open करना और इसको binomial theorem की help से open करते है उसके formula क्या है 1 plus power into second term 1 power है minus 2 second term है 3 delta t over 3t plus 2 plus power minus power 1 minus 2 into minus 2 minus 1 over 2 factorial and second term का square second term है 3 delta t over 3t plus 2 whole का square then plus dot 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 square bracket end then minus 1 then curly bracket end हम इस तरह कर देंगे तो आप देख सकते हैं कि वही step 1 minus 1 से delete हो जाएगा cancel हो जाएगा हमारे पास curly brackets के अंदर सिर्फ 4 terms बची जिन सब के अंदर delta t मुझूद है तो हम 3 delta t over 3 t plus 2 bracket common है सब में तो बाहिर ले जाएगे पहली time क्या बच जाएगी कि हमारे पास जो भी पावर थी पावर थी माइनस 2 तो माइनस 2 plus and आगे सब कुछ वह वैसे का वैसा ही तो next step में हम क्या करते हैं हम कि दोनों साइट को delta t से divide करेंगे तो left side बन जाएगी delta y over delta t right side पे जब हम delta t से divide करेंगे तो एक delta t नीचे है एक delta t उपर है दोनों एक दूसे से cancel हो जाएंगे brackets के अंदर अभी हम कुछ नहीं करते curly brackets के अंदर तो हमारे पास क्या बचेगा इससे पहले 3t plus 2 की power minus 2 and delta t चोंके cancel हो गया तो इसलिए उपर 3 बच जाएगा नीचे वैसे का वैसा यह नहीं 3t plus 2 and curly brackets के अंदर जो है अभी उसे हमने चेडा नहीं तो अब अगें उपर minus 2 है नीचे 3t plus 2 है 3t plus 2 को जब मैं उपर लेके जाओंगो तो यह minus 1 बन जाएगा minus 2 minus 1 minus 3 तो इसलिए हम 3t plus 2 की power minus 3 लिख देंगे और जो 3 था वो वैसे का वैसे ही लिखा रहेगा अभी तक हमने curly brackets को नहीं चेडा next step में हम क्या करेंगे जो fourth and final step होता हमारा हम limit apply करते हैं यानि जो भी हमारा variable है उस पे इस case में delta t approaches to 0 हम लेंगे तो वो क्या होगा इसका मतलब है left side पे limit लेंगे left side पे limit लेंगे left side पे जो delta y वो delta t है वो dy वो dt बन जाएगा यह वो derivative बन जाएगा left side में जो curly brackets है इसके उपर हम limit लगा देंगे limit लगाने का मतलब है जहां जहां delta t होगा वो 0 हो जाएगा minus 3 है into 3 है into minus 2 तो minus 2 into 3 क्या हो जाएगा minus 6 यह हमारा answer है तो आपने देखा कि बड़ा असान था हमने क्या किया minus 6 का मतलब यह है कि power यानि minus 2 को multiply किया है जो t का coefficient है यानि 3 तो minus 2 into 3 minus 6 और जो bracket की power है उसमें से 1 minus कर दिया यानि minus 2 थी उसमें से 1 minus करेंगे तो minus 3 हो जाएगा इस तरह हमारा derivative बन जाएगा यह हमारा shortcut था अगर आप यह lecture complete देखना चाहते हैं और इसके साथ 7000 MCQs वो भी बिलकुल मुफ्ट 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 तो अभी हमारी अप दाउनलोड करें हिपो e-learning program और इसके साथ-साथ डोंट forget to like share and subscribe to this channel